मैं हूँ निहारिका इफ एन्य विजिटें माइ चैनल फो वेरी फिर्स ताइब एक्षिर तो माइ चैनल फो फॉर्ड नोटिफिकेशन आज के वीडियो में करने वाली हूँ मैं एनके मेकप के नूली लॉंच 9 आईशाडव पैलेट का रिव्यू तो गाई रिसेंटली एनके मेरे चैनल को पहले से जो है फॉलो करते हैं मेरे मेकप लुक्स अगर आप देखते तो आपको पता होगा कि मैं एनके मेकप के जो है पैलेट्स पहले भी यूज करती हूँ उनके जो 9 आईशाडव वाले पैलेट्स आते हैं उनकी सारे जो है शेड्स मेरे पास है मैं आपको इसलिए जैसे ही मैंने इसको online देखा, मैंने तुरंट इसको order किया and सारे palette जो है मैंने purchase किये है so guys NK Makeup ने 4 eyeshadow palette जो है वो launch किये है अलग-अलग variants में and मैं एक एक eyeshadow palette के आपको swatches दिखाऊंगी इस video में and जो मैंने eye look इस video में कर रखा है वो भी मैं आपको दिखाऊंगी बहुत ही simple सा eyeshadow makeup मैंने किया है फिर भी यह कितना अच्छा लग रहा है अगर आप इसको लेंगे पर साड़ी पर करोगे तो यह आपका perfect party look बन सकता है so friends यह है वो 4 neon pop color palette जो NK Makeup ने recently launch किये है so guys यह जो palette है वो मैंने HOK Makeup की website से खरीदा है and मैंने पहले भी HOK Makeup की website से जो है eyeshadow palette purchase किये है HOK Makeup में काफी सारे brands आपको मिलते है and काफी authentic जो है आपको brands के आपको products वहाँ पर मिल जाएंगे Nika के अलावा आपको HOK Makeup पे भी अगर कुछ खरीदा है तो जरूर चेक आउट करेगा और उस पे काफी सारे offers आते रहते है so guys मैंने जो 3 palettes है इसमें वो मैंने offer में खरीदे थे and एक जो यह watermelon splash वाला palette है यह मैंने individual purchase किया था so guys चलिए सबसे पहले हम packaging की बात कर लेते हैं फिर हम उसके बाद इसके swatches देखेंगे इस तरह के square box में आता है आप देख सकते हो यह plastic का transparent box है and यह है इसका जो shade है वो है watermelon splash and यह जो है red color का transparent आप देख सकते हो box है इसमें से आपको जो है सारे colors है वो दिखाई दे रहे है सारे ingredients जो है वो back पर mention है so guys यह जो palette है काफी छोटा सा palette है आप इसको easily carry कर सकते है packaging इसकी बहुत अच्छी quality की है so guys मेरे पास जो palettes है इसके palettes है बिल्कु सेम packaging है इनकी and guys मैं इनको काफी दिनों से use कर रहे हूँ और बिल्कुल भी जो है यह product बिल्कुल भी खराब नहीं हुआ कई बार मेरे हाँ से यह palettes गिरे भी है लेकिन कभी भी यह जो है damage नहीं हुए so guys अब देख सकते हो सारे जो palettes है उनकी packaging almost same है बार के जो outer colors है वो according to their shades दिये गए है जैसे कि यह lemon honey है तो इसका जो packaging है वो yellow color है यह watermelon है तो red है यह ocean eyes है तो blue है and यह है lucky charm तो यह neon green color का इसका जो packaging है मुझे इसकी packaging बहुत जादा attractive लगी है and यह जो है वो huda beauty के जो eyeshadow palettes आते है nine वाले उनके यह dupes है and इसी के तरह same revolution make-up ने भी अपने eyeshadow palettes जो है वो launch किये है बार का price शाए 1300 रुपीज है but यह वाले जो eyeshadow palettes है वो आपको 649 रुपीज में जो है एचो के make-up में जो आपको मिल रहे है जो कि काफी affordable range है and उस पर काफी सारे offer भी चल रहे है तो guys मैंने यह जो तीन palette purchase किये थे oh honey, ocean eyes and lucky charm यह मैंने offer में purchase किये है यह 1200 के 3 palettes मुझे पड़े थे और एक मैंने waterman splash जो है वो अलग से individual purchase किया है लेकिन यह भी मैंने जो है offer में लिया था इसके साथ मुझे एक NK Makeup की liquid lipstick and NK Makeup का ही काजल जो है वो मुझे receive हुआ है यह है वो lipstick and काजल तो यह मुझे 649 रुपीज में यह 3 चीज़े मिली हैं तो HOK Makeup पे बहुत सारे अच्छे अच्छे offer चलते हैं जरूर check out करना and guys मैं promotion नहीं कर रही हूँ बट मुझे उनके products and उनके offers बहुत अच्छे लगते हैं इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि इतने affordable prices में and उपर सापको discount भी इतना अच्छा मिलता है उस पर तो जरूर check out करेगा अगर आप eyeshadow palettes जो है लेने का सोच रहे हैं so guys अलिए मैं एके करके आपको सारे eyeshadow palettes के जो है swatches करके दिखाती हूँ hand swatches ये वाला जो लुक मैंने create क्या है वो मैंने oh honey palette से किया है तो इसके बारे में हम last में बात करेंगे so guys सबसे पहले हम बात करेंगे watermelon splash eyeshadow palette की तो guys इसमें 9 shades हैं आप देख सकते हो इसमें 9 shades दिये गए है and इसमें 1, 2, 3 4, 5, 5 इसमें matte shade दिये गए है and 4 इसमें जो है metallic shade दिये गए है इस palette में जो shades दिये गए हैं वो काफी early tone के shades हैं इसमें आपको oranges peaches, red ये सारे जो हैं आपको tones दिखाई दे रहे होंगे so guys सबसे पहले हम matte shade को swatch करेंगे मुझे ये वाला जो peach shade है guys बहुत ही प्यारा लग रहा है तो इसको पहले में swatch करती हूँ and guys इसको pigmentation है ना इस palettes का जो मैं पहले भी use कर चुकी हूँ बहुत ही प्यारा pigmentation है आप देख सकते हो and ये है आप देख सकते हो brown जो कि आपका transition shade हो सकता है ये है light shade ये भी आपका अच्छा transition shade हो सकता है मैं आपको एक shimmer shade भी जो है वो swatch करके दिखा प्यों वाव आप देख सकते हो कितना must pigmentation है जो काई आप देख सकते हो इसमें ये वाला जो shade है वो brongy shade है and corally shades है browns है peach shade है तो आप काफी सारे जो है look इस palette से create कर सकते हो and जो इसका जो pigmentation है बहुत अच्छा है ये वाला जो palette है ये भी मुझे बहुत interesting लगा इसमें जो colors हैं बहुत प्यारे colors हैं आप देख सकते हो इसमें blue है green है metallic color है और एक यहां पर आप देख सकते हो हलका सा brownish blackish shade है और blues के काफी सारे है एक यहां पर dark brown color है जो आपका transition shade हो सकता है ये color dye इसमें बहुत प्यारा है बहुत sea green color का बहुत प्यारा shade है ये देख सकते हो आप ये तम dark green color है so guys इनकी pigmentation तो बहुत ही जादा अच्छी है ये आप देख सकते हो एक मैं ये भी आपको स्वेच करके लिखाते हूँ ये बहुत इंट्रस्टिंग शेड लग रहा है मुझे अब देख सकते हो कितने सारे आपको इसमें variety of colors मिल रहे हैं now I will switch the ocean eyes so guys इसमें भी बहुत प्यारे colors है अगर आप blue color की palette लेना चाहते हो इसमें सारे color के blues जो है आपको मिलेंगे अब देख सकते हो सारे color के blues इसमें आपको मिलेंगे इसमें ये वाला shade is silver shade guys ये बोखत प्यारा shade है देख सकते हो ये वाला color है ये भी बोखत इंट्रस्टिंग color है so guys इस palette में भी आपको चार metallic shade मिलते हैं and 5 आपको matte shade मिलते हैं ये एक dark blue shade है अब देख सकते हो dark blue shade है so guys इसमें blues के आपको काफी सारे जो है variants मिल जाते हैं तो अगर आप कोई blue में eyeshadow palette देख रहे हैं definitely आप इसको purchase करिएगा so guys एंड के makeup की इस range से जो सबसे favorite palette है मेरा वो है Oh Honey और आप देख सकते हो इसमें आपको yellow color में काफी सारे colors मिलेंगे palette में आपको 4 matte shade मिलेंगे and आपको 5 metallic shade मिलेंगे और आप देख सकते हो कितने जादा beautiful जो है इनके shade है इनके जो shimmer shades है guys amazing है जो मैंने अपनी eye पे लगा रखा है बहुत ही प्यारा shade है ये जो middle में है वो मैंने अपनी center of lid पे लगा रखा है तो इस तरह के palette इंडिया में मिलना बहुत मुश्किल है हर कोई इस तरह के palette जो है वो निकालता है नहीं yellow color mostly जो है लोग use नहीं करते हैं इंडिया में लेकिन ये जो palette है guys मैं इसको highly recommend करूँगी ये जो palette के colors हैं वह जादा पसंद है बहुत यूनिक colors हैं अगर आप इन मैंसे कोई भी palette लेना चाहते हो तो मेरी तरफ से oh honey palette highly recommend है इसको आप जरूर पर्चेस करिएगा मैंने आज apply कर रखा है वो है ये yellow ये थोड़ा dark yellow है ये है light yellow तो ये guys neon yellow color है इसका जो ये brown shade दिया गया है ये है transition shade इसको आप as a transition use कर सकते है ये dark brown color है आप देख सकते हूँ अब मैं आपको metallic shade इसके जो है वह स्वाच करके बताऊंगी वह होथ ही प्यारे metallic shade दिये गया है so guys पर पहले मैं ये वाड़ा स्वाच करती हूँ now this so guys ये है सारे metallic shade इसके तो आप देख सकते हूँ कितने प्यारा इसका pigmentation है and अगर आप कोई party look करना चाहते हो so guys आप देख सकते हो सारे जो shades है आप use कर सकते हैं ये golden है ये light golden है ये जो golden है इसमें हलका सा green आपको undertone दिखेगा ये आपका bronzy shade है and ये वाले shade है ये भी light bronzy shade है so guys सारे ही colors इसमें बहुत अच्छे हैं बहुत wearable colors हैं आप इसको अराम से wear कर सकते हो party look create कर सकते हो all over nk makeup के newly launched palettes जो है neon pop colors मुझे बहुत जादा अच्छे लगे जो palettes में जो colors दिये हैं वो काफी unique है और बिलकुल भी repeated eye shadow नहीं है जो mostly मैंने देखा है eye shadow palettes में क्या होता है repeated colors दे देते हैं वो इसमें नहीं है सारे जो shades है वो एक दूसरे से काफी अलग है आपको transition shade भी मिलेगा and कुछ palettes में आपको shades ऐसे भी मिलेंगे जो आप as a blush use कर सकते हो so all over यह जो palettes काफी affordable है pigmentation बहुत अच्छा है and price wise भी बहुत अच्छे है and यह huda beauty के dupes है तो you must try these palettes so guys now आप देखें कि मैंने oh honey palette से यह वाला eye makeup look जो है वो कैसे create किया है so friends इस palette में जो brown shade है उसको हम as a transition shade जो है use करेंगे and इसको मैं अपनी crease पे place करूंगी काफी अच्छे से यह जो color है वो blend हो गया है and जो यह yellow color है इसको हम अपनी पूरी lid पे place करेंगे मैंने यह पे flat brush लिया है आप अपनी finger से भी place कर सकते हैं now जो बीच में यह metallic shade है yellow color का उसको मैं लगाऊंगी guys यह जो shade है बहुत unique shade है and बहुत ही प्यारा shade है इसको मैं अपनी पूरी lid पे place कर लूंगी जो भी fall out हो है इसको brush हम हटा देंगे जो मेरा transition shade था उसको मैंने अपनी lower lash line पे लगाया है now जो यह neon green color है उसको मैं अपनी inner corner पे लगाऊंगी as a highlight and फिर हम liner apply करेंगे उसके बाद mascara apply करेंगे आप चाओ तो eyelashes भी apply कर सकते हो यह बहुत ही simple सा मैंने makeup look किया है then kajal लगाएंगे kajal भी मैंने NK makeup का use किया है then lipstick लगाऊंगी मैं so guys यह था मेरा NK makeup newly launched 9 eye color pop neon color eyeshadow palette का review I hope आपको यह जो review है वो अच्छा लगा होगा को eyeshadow palette जो है choose करने में अब असानी होगी आप असानी से अपने favorite eyeshadow palette को जो है खरीज सकते है please subscribe to my channel hit the bell icon for notification comment down below your lovely suggestions and follow me on instagram so guys we'll meet you soon on my next upload then bye bye and take care